बंगाल में अक्ट्रिस रिया मर्डर केस में पती गिरफतार हो गया है हावडा के पास अक्ट्रिस रिया को गोली मारी गई थी परिवार बालों के शिकार पर पती प्रकाश अगिरफतार हो चुका है पती ने दावा किया था कि लूट पार्ट के दौरान मर्डर किया गया परिवार के साथ कोलकता जा रही थी रिया कुमारी पती और बेटी के साथ राची से कॉलकाता ज़ारही जारखंट की एक्ट्रिस रिया कुमारी उर्फ इशा आलिया की पश्म बंगाल के हावडा में गोली मारकर हत्या कर दी गई पॉइंट जीरो रिंच से गोली मारनी की घटना बेवनितरी अ गरेशा आलिया के पती प्रकाशर सिंग को पुलिस ने गरफतार किया दरसल एक्ट्रिस अशा आलिया की हत्या 28 दिसंबर को सुबहFi नेश्नल हाईवे सुला पर हुई रिया अपने पती और तीन साल की बेटी के साथ रांची से कॉलकता जार ही थी जिस वक्त ये वारदाद घटी आरोपी पती की माने तो जब वो रास्ते में रुके तो बदमाशों ने उन्हें घिर लिया महिश ट्वेखा ब्रिच की पास उनका समान छिन लिया यही देखकर जब ईशा गाड़ी से उतरी तो अपराधियों उस पर गोली चुला दी बताधिर या उक्मारी को जारखन में ईशा अलिया के नाम से जाना जाता है उनके अपती प्रकाश कुमार भी एक फिल्म निर्देशक है इशा जॉलिवोड भोचपुरी बांगला फिल्म में काम कर चुकी है राची में आज से उन्हें नागपुरी फिल्म लाजों के गाने की शूटिंग भी करनी थी